12 या 13 अक्टूबर कब है दशहरा? जाने शुभ मुहूर्त और महत्व। दशमी तिथि को विजयदशमी के नाम से भी जाना जाता है। दशहरा के दिन रावण दहन करने की परंपरा सदियों से चली आ रही है। ऐसी मान्यता है कि दशहरा पर रावण दहन देखना बहुत होता है। अश्विन माह के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि के दिन दशहरा पर्व मनाया जाता है। दशमी तिथि को विजय दशमी के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन रावण दहन करने की परंपरा सदियों से चली आ रही है। ऐसी मान्यता है कि दशहरा पर रावण दहन देखना बहुत शुभ होता है। साथ ही इस दिन घर पर श्री राम की पूजा करने का भी विशेष स्थान मौजूद है। आइए जानते हैं कि इस साल कब पड़ रहा है दशहरा, क्या है इस दिन पूजा का शुभ मुहूर्त और क्या है इसका महत्व। Dussehra 2024 कब है? अश्विन शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि का शुभारंभ 12 अक्टूबर दिन शनिवार को सुबह दस बजकर अट्ठावन मिनट से होगा। वहीं इसका समापन 13 अक्टूबर दिन रविवार को सुबह नौ बजकर आठ मिनट पर होगा। यूं तो उदया तिथि के अनुसार दशहरा 13 अक्टूबर को मनाया जाना चाहिए, लेकिन चूंकि दशहरे की पूजा शाम में होती है, इसलिए यह पर्व 12 अक्टूबर को मनाया जाएगा। Dussehra 2024 शुभ मुहूर्त दशहरा के दिन श्रवण नक्षत्र सुबह पाँच बजकर पच्चीस मिनट से शुरू हो रहा है और 13 अक्टूबर को सुबह चार बजकर सत्ताईस मिनट पर समाप्त होगा। इसके अलावा विजय मुहूर्त दोपहर दो बजकर तीन मिनट से दो बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। दशहरे की पूजा विजय मुहूर्त में करना सर्वाधिक शुभ माना जाता है। मान्यता है कि इस मुहूर्त में किया गया दशहरे का पूजन हर कार्य में विजय दिलवाता है। Dussehra 2024 महत्व। दशहरा श्री राम की रावण पर विजय को दर्शाता है, लेकिन इसका महत्व सिर्फ इतना ही नहीं है। दशहरे के दिन श्री राम की पूजा करने से कार्यों में विजय मिलने लगती है, सफलता के नए मार्ग खुलते हैं और निर्भीकता जैसे सद्गुण का संचार होता है। वहीं इस दिन रावण दहन देखने से आत्मिक, मानसिक और शारीरिक दोषों का नाश होता है। व्यक्ति में दिव्यता जन्म लेने लगती है। आप भी इस वीडियो में दी गई जानकारी के माध्यम से यह जान सकते हैं कि आखिर इस साल दशहरा कब मनाया जाएगा, क्या है इस दिन पूजा के लिए शुभ मुहूर्त और उसका महत्व।